Welcome Amar sir YouTube channel पर आप सबों का स्वागत है। आज मैं IBPS RRB PO 2024 के लिए स्पेशली स्ट्रैटेजी बनाने जा रहा हूँ। तीन महीने में आपको सक्सेस के लिए तैयार हो जाना है। समय और मिलेगा जिसमें आप रिवीजन करेंगे, लेकिन ये थ्री मंथ्स में प्रिपरेशन हो जाने के बाद अगले एक महीने में जो आपको समय मिलेगा, आप ऐसा रिवीजन करेंगे कहीं भी सिलेक्शन ना हो इसकी संभावना ही नहीं रहेगी। इसलिए मैं चाहता हूं कि समय बर्बाद ना हो और तुरंत तैयार हो जाए। बड़ी संख्या में स्टूडेंट जो पूरे देश में रहते हैं, रूरल एरियाज में काम भी करना चाहते हैं, सिलेक्शन कंपैरेटिवली थोड़ा आसान भी है। आरआरबी पीओ और आरआरबी क्लर्क की स्पेशली तैयारी करते हैं, खास करके हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स, क्योंकि इसमें इंग्लिश के साथ साथ हिंदी का ऑप्शन होता है लैंग्वेज पेपर में, मेन एग्जाम में। देखिए, क्योंकि तीन महीने का टाइम है, जो स्ट्रैटेजी बन रही है, तो जो करना है वो इम्पोर्टेंट है, लेकिन जो नहीं करना है वो उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तीन महीने का समय नाप तौल करके जगह पर देना है जिससे हमको मैक्सिमम फायदा हो। आप मेरा इशारा समझ रहे हो। बेवजह के प्रैक्टिस पेपर नहीं बनाने हैं, बेवजह के कहीं से कोई क्वेश्चन दे दे उसको सॉल्व नहीं करना है, और बेवजह के ऑनलाइन टेस्ट सीरीज नहीं देने। टेस्ट देने हैं, टेस्ट के बिना सिलेक्शन नहीं होगा। पढ़ाई का 50% वेटेज है और टेस्ट का, टेस्ट के माध्यम से प्रैक्टिस का 50% वेटेज है। एक के बिना दूसरा अधूरा है। लेकिन प्रीवियस ईयर्स के मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस पर आप टेस्ट देंगे, चाहे ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन। मैं कहता हूं, मेरा प्रेफरेंस ये है कि आप ऑफलाइन पेपर पर ध्यान दें। क्यों? जब आप ऑफलाइन पेपर पर देते हैं तो आपको दिखाई देता है कि आपने किन चैप्टर्स के किस किस क्वेश्चन को बनाया और कौन से क्वेश्चन छूटे। जो बनाया उसमें कहाँ पर आप टाइम को इम्प्रूव कर सकते हैं और जो नहीं बनाया वहाँ तक क्यों नहीं पहुँच सके। आपने सही क्वेश्चंस को पिक किया या नहीं, कौन से इजी क्वेश्चन थे जहाँ तक आप पहुँच ही नहीं सके और कौन से आपके ख्याल से टफ क्वेश्चन थे जिनमें आप फंस करके रह गए, ताकि आप इस एनालिसिस के साथ अगले टेस्ट में सुधार कर सकें। और ऐसा बार बार करने से आपका पिक करने का जो ये जो क्षमता है वो बढ़ जाएगी और ये पिक करना बड़ा मायने रखता है। सच ये है कि पढ़ते सभी स्टूडेंट हैं।
समान स्थितियों में आप जितना जानते हैं परफॉर्म नहीं कर पाते, क्योंकि किसको पिक करना और किसको लीव करना है ये डिसीजन नहीं हो पाता, क्योंकि इस ख्याल से आप उतना प्रैक्टिस नहीं किए हुए होते। सच ये है, आप में जो क्षमता है, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं जो पढ़ रहे हैं, मैं जानता हूँ कि 35 क्वेश्चन का जो सेट होता है उसमें और आरआरबी में 40 क्वेश्चन के सेट होते हैं। 40 क्वेश्चंस में 25 से 30 बनाने की उनकी क्षमता एकदम शुरू के 2 महीने में आ जाती है, लेकिन उनका स्कोर 10 भी नहीं होता, क्योंकि वो वैसे क्वेश्चन में उलझ जाते हैं जिसमें वीक होते हैं और उन क्वेश्चन को छोड़ देते हैं गलती से, या फिर वहां तक नहीं पहुंच पाते जो उनको आते हैं, आसान होते हैं। इसलिए पिक करना और लीव करना ये एक बड़ा मैटर है और इसको जरूर स्टूडेंट को इम्प्रूव करना चाहिए। इसके साथ सिलेक्शन का 50% वेटेज जुड़ा हुआ है मेरी नज़र में। अब मैं ये कहता हूं कि आपको जो प्रॉब्लम्स आने हैं वो मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम्स में आने हैं, जो 10 क्वेश्चंस के आसपास आते हैं मेंस में, और प्री में 15 क्वेश्चंस तक आ जाते हैं, 40 आरआरबी में, पीओ में भी और क्लर्क में भी। सिंप्लीफिकेशन के 15 क्वेश्चंस आ जाते हैं, अब फिर 10 क्वेश्चंस रहते हैं चैप्टर 10 क्वेश्चंस में, 10 क्वेश्चन में जब आप 7-8 कर लेंगे तो बहुत अच्छा माना जाए, 6 भी करेंगे तो चलेगा। देखिए, जब आप पढ़ना शुरू करते हैं, शुरू में ही आप कुछ चैप्टर्स को अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो क्वेश्चंस आते हैं वो कहाँ से आते हैं। वो problems based on ages, partnership, average, percentage, simple, compound, यहाँ से आते हैं। Time and distance, train, boat and stream से एक, और time and work, pipes and cistern से एक, profit and loss and mensuration, बस। इसमें से यदि आपने पढ़ लिया लगभग 60 से 70% तो आपका काम हो गया। एक एक चैप्टर जैसे जैसे आप गेन करते जाते हैं आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाता है। लेकिन जो स्ट्रैटेजी है, जो बननी है, वो स्ट्रैटेजी का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट ये है कि मैथ्स और रीजनिंग तो आप पढ़ेंगे, लेकिन उसके अलावा जो दूसरे सेक्शन है उन पर विशेष ध्यान देना है। ये एक इंपॉर्टेंट बात है। सुनिए, बताता हूं कि मैथ्स और रीजनिंग पर सबों का जोर रहता है, वो तो ठीक है, रहेगा।
लेकिन IBPS RRB PO में जो लैंग्वेज पेपर है मेन एग्जाम में, उसमें इंग्लिश या हिंदी में एक ऑप्शन है, इसको सीरियसली लेने की ज़रूरत है। जिनकी इंग्लिश स्ट्रांग है वो इंग्लिश के अपने सेक्शन में अच्छा करें, जिनकी हिंदी स्ट्रांग है वो हिंदी के अपने सेक्शन में अच्छा करें। मैथ्स और रीजनिंग पर ध्यान देने की तुलना में मेन एग्जाम के ख्याल से इंग्लिश, हिंदी और कंप्यूटर और करंट अफेयर्स पर दिया गया ध्यान दूसरों से आपके स्कोर को आगे करेगा, ये बात आपके दिमाग में रहनी चाहिए। सच बात है कि मैथ्स और रीजनिंग पढ़ना है, सच बात है कि प्री एग्जाम में 40-40 क्वेश्चन का जो सेट होता है वो मैथ्स और रीजनिंग का ही होता है और उसी के आधार पर IBPS RRB PO में प्री में सिलेक्शन भी होता है, कट ऑफ भी उसी में बनता है। वो तो पढ़ना है, लेकिन विनिंग स्ट्रैटेजी ये है कि मेंस के लिए साथ साथ प्रिपरेशन होना चाहिए और जब प्री एग्जाम आप देने जा रहे हों उसके पहले मेन का कम से कम 50% से ज़्यादा पार्ट हो जाना चाहिए। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि मेंस में मेंस में एसबीआई या आईबीपीएस पीओ के मेन में हम 50% से ज़्यादा कोर्स पढ़ते ही नहीं, लेकिन IBPS RRB PO में 80% से ज़्यादा पार्ट पढ़ते हैं, क्योंकि क्वेश्चन का यही नेचर होता है। इसलिए 80% पार्ट हमें पढ़ना है मेंस में, तो उसका 50% पार्ट प्री के पहले हो जाना चाहिए और प्री एग्जाम के बाद रिजल्ट निकलने के पहले इस दौर में आपको मेंस के बाकी 30% कर लेने हैं। जब प्री का रिजल्ट आ जाएगा तो ओनली रिवीजन करना है, अपने वीकनेसेस को दूर करना। मैं बात करता हूं जब आप शुरू करेंगे तो स्ट्रेटजी ये है कि सबसे पहले दिमाग खुला होना चाहिए। युद्ध कौन जीतता है? जिसका दिल और दिमाग बहुत मजबूत होता है। ये मजबूती ही युद्ध में विजय दिलाती है। मैं एग्ज़ाम दे रहा हूँ, मुझे पास करना है और इसके लिए मुझे अपना 100% देना है, ये सोच करके पढ़ना है। तो 100% देना है, देने पर जितना पढ़ सकें उतना अच्छा है। जो हम अचीव कर लें वो इम्पोर्टेंट है, जो नहीं कर सके तो आगे करना है। मतलब कहने का ये है कि इतना पढ़ना है बोल करके प्रेशर क्रिएट नहीं करना है। एक चैप्टर आपने बढ़िया से पढ़ लिया तो समझिए आपने पढ़ लिया, दूसरे चैप्टर की ओर इसके क्वेश्चंस तो मुझसे बनेंगे। दूसरा चैप्टर कर लिया, दो चैप्टर हो गया, यहां से दो क्वेश्चन तो पक्का है। वर्ड प्रॉब्लम्स के ख्याल से जो चैप्टर्स पढ़ते हैं उसमें छह क्वेश्चन पक्का हो गया ना, तो समझिए एग्जाम में पास करने का ग्राउंड तैयार हो। और ये 6 क्वेश्चन मैथ्स में किन चैप्टर से आएंगे जो कंफर्म आएंगे, मैं कहता हूं सबसे पहले problems based on ages. Exam में जिससे क्वेश्चंस आते ही हैं मैं उनके ख्याल से कह रहा हूं, आप दूसरे चैप्टर भी कर सकते हैं, लेकिन एक मोटा मोटी आइडिया कि प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन एजेस पहला, partnership second, average third, percentage fourth, simple and compound interest fifth, 5 number fifth. ये 5 चैप्टर में से 3 से 4 क्वेश्चन आ जाते हैं। और time and distance train boat and stream से एक, time and work pipes and cistern से एक, 6 क्वेश्चन यहां तक में पक्का। अगर आपने मेंसुरेशन कर लिया, मेथड ऑफ एलिगेशन कर लिया, तो 10 में से 8 क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, कुछ हो जाए। प्रॉफिट एंड लॉस, मेंसुरेशन ये वाला कर लेने के बाद 8 क्वेश्चंस की गारंटी है। बोलिए मैंने कुछ ज़्यादा कहा क्या? आपको लग नहीं रहा कि बड़ी आसानी से आप अपना टारगेट अचीव कर सकते हैं? सारे सेक्शंस में अभी मैंने मैथ की चर्चा की, इसके बाद डेटा इंटरप्रिटेशन के 2 सेट्स आप बनाएंगे, उतने टफ नहीं होते हैं, फिर भी क्वेश्चंस के पैटर्न में बदलाव हो रहा है और वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं, चैप्टर के क्वेश्चन में भी आ रहे हैं, और टफ क्वेश्चंस होने की स्थिति में कम स्कोर में सिलेक्शन होगा। वर्ड प्रॉब्लम्स में 10 क्वेश्चंस में आप 8 नहीं बनाएंगे, 7 बनाएंगे, 6 बनाएंगे, 5 भी बनाएंगे मॉडरेट क्वेश्चन में, तो वो एक अच्छा स्कोर होगा। डीआई दोनों बनेगा, उसी में डीआई या कैसलेट, एक कैसलेट एक डीआई, कभी कभी 2 कैस डीआई और एक कैसलेट भी आ जाते हैं, तब फिर डेटा सफिशिएंसी नहीं आता, डेटा सफिशिएंसी आ जाएगा, कैसलेट डीआई आ जाएंगे, तब फिर एक डीआई आएगा। ये कॉम्बिनेशन होता है। क्वांटिटी 1 क्वांटिटी 2 के क्वेश्चंस आते हैं। ये मैं प्री के ख्याल से बात कर रहा हूँ, और मेन में तो यही पैटर्न रहता है, लेकिन डीआई का नंबर बढ़ जाता है, वो डीआई कैसलेट मिला करके 4 हो जाते हैं, 4 हो जाते हैं, 10 क्वेश्चंस हो जाते हैं वर्ड प्रॉब्लम्स के, और 2-3 क्वेश्चन आ गया नंबर सीरीज का, 2-3 क्वेश्चन आ गए क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, इस तरह से। तो बाकी सेक्शन में ज़्यादा दिक्कत नहीं, नंबर सीरीज आसानी से आप कर लेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी आप कर लेंगे, चाहे पैटर्न में कितना भी बदलाव हो। मैं लगातार, मैंने तय कर लिया है कि जो वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चंस हैं जिनको लेकर के आपको लगातार दिक्कत हो रही है, मैं मेंस में आए हुए सारे ही एग्जाम के सारे memory based question specially variable based करा दूंगा। बस आप उनको कर लीजिए, इसके अलावा कुछ और करने की जरूरत।
मेरे साथ चलिए, मेरे साथ बने रहिए। इधर मैंने कुछ ज़्यादा ही मेहनत करने का तय कर लिया। दिन भर में पाँच छः सात शॉर्ट्स हो जाते हैं, वीडियो होते हैं, लाइव सेशन रात में साढ़े आठ बजे रोज होता है और ग्यारह बजे वो लाइव सेशन होता है जो आप में पूरी एनर्जी भरता है। आपके जितने भी क्वेश्चंस क्वेरीज होते हैं उन सबको रात में ग्यारह बजे मैं सॉल्व करता हूँ। इसलिए कहीं भी दिक्कत होने का तो सवाल ही नहीं है। मेन के क्वेश्चंस के मैं वीडियो बनाता हूँ, प्री के क्वेश्चंस के लाइव लेता हूँ रात में साढ़े आठ बजे। कुछ बचा मैथमेटिक्स में मुझसे जुड़ जाइए, कमांड हो जाए। जो लोग नहीं जुड़े, कंप्यूटर में कुछ नहीं है, बेसिक्स के साथ कंप्यूटर को कर लीजिए। करंट अफेयर्स को रोज पढ़िए, इंग्लिश या हिंदी को रोज पढ़िए। वो बिना पढ़े, बिना कुछ खास मेहनत किए कब आ जाएगा आपको पता तक न चलेगा। पढ़ना तो मैथ्स और रीजनिंग, रीजनिंग दिमाग की, हर व्यक्ति रीजनिंग में अच्छा कर सकता है, उसके लिए किसी विशेष जानकारी की जरूरत ही नहीं होती। फिर भी आप बुक्स पढ़ें, ढेर सारे क्वेश्चंस बनाएं और मेमोरी बेस्ट प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन का जवाब नहीं। इनको करने के बाद रीजनिंग में कोई दिक्कत नहीं होगी। इंग्लिश हिंदी मैंने पहले ही कह दिया, ग्रामर के बुक जो आपने बचपन में पढ़े थे उनको ही पढ़िए और पेपर पढ़िए, न्यूज़ सुनिए उस लैंग्वेज में जो लैंग्वेज आप रखते हैं, मैं रखने वाले हैं। करंट अफेयर्स के साथ दोस्ती कर लीजिए, रोज करंट अफेयर्स आपको पढ़ने हैं, हॉबी हो जाए, लगे ही नहीं कि हम करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं, उसके संपर्क में नहीं रहे तो मन नहीं लगना चाहिए। कुछ इस तरह का आपको पॉजिटिविटी आ रही है। बात इस स्ट्रैटेजी वीडियो की नहीं है, यहाँ तो मैंने आधार तैयार कर दिया, मेरी स्ट्रैटेजी तो रोज चलती है। वीडियो बनाता हूँ उसमें आपको बताता हूँ, गाइड करता हूँ, लाइव सेशन लेता हूँ तो उसमें करता हूँ, रात ग्यारह बजे तो हर तरह से आपको तैयार। तो मैं हर कदम पर आपके साथ हूँ। मुझे उम्मीद है कि आज से आपने इसको सीरियसली लेकर के तैयारी शुरू कर दी होगी और रियली पूरे देश में रूरल इलाके में काम करने वाले ये रीजनल बैंक और उसके बैंक पीओ और क्लर्क, मेरा स्टूडेंट उस सक्सेस पाएगा। Okay, all the best, bye.